instagram पर आप जब भी किसी भी व्यक्ति को मैसेज भेजते हैं तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम ज़रूर देखने के लिए मिलती होगी, जिसमें यहाँ पर आपको नोटिस मिलता है you can send more message after your invite is accepted. यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपने जिन्हें मैसेज भेजा है वो आपके रिक्वेस्ट को जब तक एक्सेप्ट नहीं करेंगे तब तक आप उनको मैसेज नहीं भेज पाएंगे। ठीक है, तो आपको वो किस तरीके से मैसेज भेजना है आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। चैनल पर पहली बार है सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले बताते हैं प्रॉब्लम आती क्यों है और यहाँ पर आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए ये प्रॉब्लम आपको जब आती है और यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले आपके सामने अगर instagram यूजर्स लिखा आ रहा है तो आप समझ लीजिए कि यह अकाउंट को अभी लेटेस्ट में ही instagram से डिलीट किया गया है। हो सकता है इन्होंने खुद किया हो या फिर instagram टीम ने इनके अकाउंट को रिमूव कर दिया हो, दो रीज़न हो सकते हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर देख सकते हैं जो इनका मैसेज नहीं जा पा रहा है वो यहाँ पर ये देखिए एक्सेप्टेड इनवाइट वाला जो ऑप्शन है ये देख लीजिए आप। और यहाँ पर इनवाइट उनका यूजर आ रहा है, ना इनके प्रोफाइल देख सकते हैं, ना इनके सर्च हिस्ट्री देख सकते हैं, कुछ भी यहाँ पर हम इनके अंदर नहीं देख सकते हैं। ठीक है दोस्त, तो ये हमारा अकाउंट बैन है और यहाँ पर इस तरह से ऑप्शन आ सकता है। ठीक है, अब इसको ठीक करने के तरीके आपको बताता हूँ जिससे आप इसको ठीक कर सकते हैं। आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ। देखिए आपको यहाँ पर प्रोफाइल में आना है और प्रोफाइल में आने के बाद यहाँ पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको मैसेज का ऑप्शन दिखाई देगा। मैसेज के ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पर आपको मैसेज कंट्रोल दिखाई देगा। अब यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट कर देना है या फिर डोंट रिक्वेस्ट कर देंगे और यहाँ पर आप लोग ग्रुप चैट दिखाई देंगी, इस ऑप्शन को अलाउ कर देंगे। ठीक है, इतना काम करना है आपको और उसके बाद कुछ भी सेटिंग आपको नहीं छेड़नी है आप। ठीक है, अब यहाँ पर आप किसी भी व्यक्ति को अगर मैसेज भेजते हैं, चाहे आपका दोस्त हो, गर्लफ्रेंड हो, भाई हो, बहन हो, कोई भी हो सकता है, तो उसको अगर मैसेज भेजेंगे तो आसानी से चला जाएगा। नहीं जाता है तो आपके पास लास्ट तरीका और बचता है, जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये व्यक्ति इसके पास मैसेज नहीं जा रहा तो इस चैट को डिलीट कर दीजिए और दोबारा से इंस्टॉल करिए और दोबारा से उसको मैसेज करिए, देखिए चला जाएगा। ठीक है दोस्त, इस तरीके से कर सकते हैं और इसमें और कोई तरीका नहीं है और वो तरीका जो है वो सामने वाला फ़ोन अपने में डिवाइस अप्लाई कर लेगा तो उसके बाद जा सकता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।